बर्दे पर दिपिका ने की अनोखी फर्माईश हॉस्पिटल में फादर इनलो के साथ कट की या केक शोईप दिपिका हुए एमोशनल तो क्या है पूरी खबर आईए जानते हैं दिपिका शोईप वैसे तो काफी मुश्किल वक्त से गुजर रही है शोईप के पापा हॉस्पिटल में अडमिट हैं पर अब उनकी तब्यत पहले से काफी बहतर है इसलिए बड़ी ही सादगी से शोईप ने दिपिका का बर्दे हॉस्पिटल में ही सलिब्रेट किया शोईप के पापा के साथ दिपिका ने केक कट किया इतना ही नहीं शोईब ने एक रेड रोस और दिपिका के फेवरेट फूड का भी इंतिजाम किया शोईब के इस जेस्चर से दिपिका काफी खुश हुई और सप्राइस भी हुई और फिर दिपिका ने कर दी शोईब से बर्दे गिफ्ट की डिमांड जी हाँ दिपिका ने शोईब से एक हफ़ते की लंबी छुटी के डिमांड की है दिपिका ने कहा कि पापा के ठीक हो जाने पर हम कुछ महिनों बाद हॉलिडे पर जाएंगे जिसको शोईब ने सिराखों पर रख के कबूल किया शोईब ने कहा कि इंशाला जरूर जाएंगे दोनों ने काफी इमोशनल होकर फैन से उनके सपोर्ट और दुआ के लिए शुक्रिया कहा शोईब भी हॉस्पिटल में नमाज पढ़ अपने पापा और नानी के लिए दुआ कर रहे हैं हम भी उमीद करते हैं कि शोईब डिपिका की आजमाईश का वक्त जल्द खतम हो जाए और उनके पापा हॉस्पिटल से घर आ जाएं क्या कहना है आपका इस स्टोरी को लेकर बताईए हमें कॉमेंट सेक्शन में and also do like, follow and subscribe to Telly Masala on Facebook, Instagram and YouTube.